नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मोबाइल न्यूस चैनल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन की शुरुवात करते हैं हेंडलाइन से अमेरिका ने भारत से कहा असहिश्नूता बड़े ही है नागरिकों की सुरक्षा करे बीव पर हो रहे बवाल पर जटाई पिंता रामदार सठावले का बीएस्पी सुप्रीम मायवती परवार पूछा अम्बेदकर की अनुयाई है तो बोध घर्म क्यों नहीं अपनाती कहा पिये मोधी नहीं है दलित विरोधी हिमाचल हाई कोट का बड़ा आदेश केंद सरकार को कहा छे महीने के भीतर बनाए गोहत्या रोकने के लिए कानूर पहले भी गोहत्या परपती बंद लगाने के दिये थे आदेश देश के दस राजियों में भारी बारिश का कहर सुबा होते ही फिर लगा दिल्ली में जाम असम समेथ पुर्वत्तर के कई लाखों में बारिश ते हाल बेहाल और अंगुठे की चोट की वज़ा से ओपनर मुली विजए दूसरे टेस्स से बहार के एल राहुल को टीम में खिया गया शामिल आज से शुरू हो रहा वेसंडी से खिलाब सीरीज का दूसरा टेस्स अमेरिका ने भारत में बढ़ती असहिशनूता और हिंसा पर चुनता जोताते हुए भारत सरकार से कहा है कि नागरिकों की सुरक्षा और अपराधियों को सजा दलाने के लिए वे हर संभव प्रयास करें भारत में गोमार्स का सेवन करने वाले लोगों के खिलाव कथित हिंसा की घटनाएं और मध्यप्रदेश में भैस का मास ले जा रही दो मुसलिम महिलाओं के साथ मारपीट की घटना से जोड़े सवालों का जवाब देते हुए अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता जौन किर्बी ने कहा सभी तरह की असहिशनूता से मुकाबला करने और धार्मिक तथा अभिवेक्ति की स्वतंतरता को बनाए रखने की कोशिश में हम भारत सरकार और नागरिकों के साथ है यूपी में गरमाते चुनावी, माहौल और दलित वोटो की खीचतान के बीच केंद सरकार के राज्य मंत्री रामदास अठावले ने मायावती पर निशाना सादा है अठावले ने जोरदार हमला करते हुए बोला है कि मायावती बाबा साहिब अम्बेतकर के नाम पर राजनीती तो करती है लेकिन उनके आदर्शो को नहीं मानती इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अम्बेदकर के नाम पर राजनीती करने वाली मायावती ने अभी तक बोध धर्म क्यों नहीं अपनाया उन्होंने कहा कि मायावती हिंदू है यही नहीं उन्होंने साफ तोर पर कहा कि दलितों के हितों से उन्हें कोई सरोकार नहीं है उन्होंने ये तक कह दिया कि दलितों को बोध धर्म अपना लेना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मोदी दलित विरोधी नहीं है हिमाचल प्रदेश में गोहत्या पर प्रती बंद लगाने के बाद अब हाई कोट निकेंद सरकार को आदेश चारी कर कहा है कि गोहत्या रोकने के लिए छे माँ के भीतर कानून बनाया जाए शुकरवार को हाई कोट के नियाधिश नियामूर्ती राजीव शर्मा और नियामूर्ती सुरेश्वर ठाकुर की खंड पीट ने केंद सरकार को ये आदेश चारी किये इसे पहले ऑक्टूबर 2014 में भी हाई कोट की इसी खंड पीट नियमाचल में गोहत्या पर प्रतिबंद लगाने के आदेश चारी किये थे उसके अलावा हाई कोट निसरकों से आवारा पशु हटाने उनके लिए गोस्दन बनाने और घायल पशुओं के इलाज सहित अन्य कई आदेश दिये थे इसी सिल्सले में हाई कोट में सुनवाई के दौरान शुकरवार को केंद सरकार को भी गोहत्या पर प्रतिबंद लगाने के लिए छे माँ के भीतर कानून बनाने के आदेश चारी किये गए हैं मायवती को गाली देने के आरोपी बीजेपी के बरखास उपाद ध्यक्ष दैशंकर सिंग को चौदा दिनों के लिए जेल भेज दिया गया है दैशंकर को कल रात मव कोट में पेश किया गया जहां से उन्हें जेल भेजा गया दैशंकर सिंग ने जेल जाने से पहले मुख्य मंतरी से बी एस पी नेता नसीम अदिन सिद्गी के खिलाव भी कारवाई की मांगी गिरफतारी के बाद दैशंकर ने खुले तौर पर यूपी के मुख्य मंतरी अखिले श्यादव को चौनाती देदा ली उन्होंने कहा कि उनकी परिवार के हर सदसे के साथ अन्याई किया गया है उनके खिलाव केस भी दर्च किया गया है ऐसे में सरकार उन्हें गिरफतार करके दिखाए गौरतलब है कि दैशंकर की पतनी की ओर से ये मुकदमा दर्च कराया गया है देश के दस राजियों में बारिश ने कहर मचा रखा है उत्राखंड, बिहार, उत्रप्रदेश, राजस्थान, करनाटक, असम सहित दस राज्ये इन दिनों भारी बारिश और बाड की चपेट में है मौसम विभाग ने पश्टमी, पश्टमी उत्री, राजजियों सहित, राजधानी दिल्ली और एंसी आर के कुछ शेत्रों सहित, हर्याना और उसके आसपास के इलाकों में बारिश लगातार जारी रहेगी सुबा होते ही फिर दिल्ली में जाम लग गया है ट्राफिक पुलिस ने ट्विट कर दी करीब आधा दर्जन इलाकों की जानकारी बारिश की वज़ा से दिल्ली एंसी आर मिसर को पर भयंकर जाम लग रहा है वही एहमदाबाद बार से जूच रहा है मद्रप्रदेश में लोगों के लिए रोपवे का सहरा है तो कनातक के बैंगलियूरू में राखत वचाव अभियान शुरू हो गया है असम सहिद पुरवत्तर के कुछ हिस्सों में भी बदहाली का आलम है पहले टेस्ट मुकाबले में वेस्ट इंडीज पर एशिया के बाहर सबसे बड़ी जीत दर्च करने के बाद टीम इंडिया की नजरे अब दूसरे टेस्ट में जीत दर्च कर वेस्ट इंडीज में टेस्स सीरीज में एक से ज्यादा मैच जीत अपना रिकॉर्ड बहतर करने पर लगी है लेकिन इसी वीज भारतिय टीम को ओपनर मुर्ली विजय के दूसरे टेस्स से भी बाहर होने के बाद बड़ा जटका लगा है खबरों के मताबिक सलामी बल्लेबाज मुर्ली विजय अंगूटे की चोट की वज़ा से दूसरे टेस्स से भी बाहर हो गए है विजय को श्रिंखला के पहले ही दिन सुभा शेनोन गेब्रियल की गेंद अंगूटे में लगी थी वेवेस्ट इंडीस की दोनों पारियों में फील्डिंग के लिए नहीं उतरे दूसरे टेस्ट की टीम में दूसरे सलामी बल्लेबाज के एल राखुल को मौका दिया गया है राखुल ने टेस्ट श्रिंखला से पहले दोनों अभ्यास मैचों में अच्छी बल्लेबाजी की थी खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पहचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फोन के माधिम से तो आप जुड़ रहिए मेट्रो टीवी से नमस्कार